नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित बर्मन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है birds care and info. तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि तोते अचानक से बीमार क्यों हो जा रहे हैं। कुछ दिनों से मुझे ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मेरा पैरोट अचानक से बीमार हो गया, तो इसका क्या कारण है और इसे बीमार होने से कैसे बचाएं, इस पर हम बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आज हमारे चैनल पर birds care and info पर दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं और ये दस हज़ार सब्सक्राइबर माइलस्टोन मुझे आपके वजह से ही मिला है, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, एक भाई ने मुझसे पूछा था कि मेरे पास तीन पैरोट हैं और दो ringneck और एक नौ महीने का Alexanderine, तो वो सडनली बीमार हो गए हैं। दो दिन पहले तक वो ठीक ठाक थे, अच्छे से एक्टिविटी कर रहे थे, बट वो सडनली बीमार हो गए। तो यहाँ बीमार हो, होने का ये मतलब है कि वो अच्छे से एक्टिविटी कर तो रहा था, लेकिन अचानक से वो सुस्त हो गया है, खाना नहीं खा रहा है, उन्हें मोशन लग गया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसके कारण क्या है। तो कुछ कुछ जगहों में कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और ऐसे में अगर अपने पैरोट की केयर न किया जाए तो वो तो उन्हें बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। जैसे कि हमारे यहाँ अभी कुछ दिनों से बारिश हो रहा है, तो ऐसे में अपने पैरोट की बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। जो लोग नहीं जानते हैं इसलिए उनका पैरोट जो है बीमार हो जाता है। तो चलिए बात करते हैं कि अपने पैरोट को बीमार होने से कैसे बचा सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपका पैरोट बीमार हो गया हो तो उन्हें कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आपके इलाके में बारिश हो रही है तो ऐसे में अपने पैरोट को खुले जगहों पर नहीं रखना है, ऐसे जगहों पर नहीं रखना है जहाँ बाहर से हवा आ रहा है। और सबसे मेन कि उन्हें बारिश के पानी से बचा के रखना है, मतलब कि उन्हें बारिश में भीगने से बचाना है। इसके अलावा रात के समय में उनके केज को कपड़े से ढक के रखना है और ऐसे में उन्हें डेली नहीं नहलाना है। जिस दिन मौसम साफ़ हो, धूप निकला हो, तभी नहलाना है। अब हम बात करेंगे कि अगर आपका पैरोट बीमार हो भी गया हो तो उनका इलाज कैसे करना है। तो आपको करना ये है कि एक चम्मच अजवाइन को पानी में पंद्रह से बीस मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद अजवाइन के पानी को नॉर्मल टेम्परेचर में होने देना है। फिर चार या पाँच एम एल सिरिंज की मदद से अपने पैरोट को पिलाना है, क्योंकि वो खुद से नहीं पिएगा, क्योंकि अजवाइन का टेस्ट ख़राब होता है, इसलिए उसे सिरिंज से पाँच एम एल लेकर पिलाना है और उसे दिन में एक बार देना है दो दिन तक। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपका पैरोट बीमार हो तभी अजवाइन का पानी उसे पिलाना है, बिना मतलब के नहीं देना है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।
आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.